हेलो दोस्तो आप देख रहे हैं आपका अपना चेनल सो प्लीज चेनल को सस्क्राइब जरूर करें दोस्तो यह फिल्म रिलीज होने से पहले फिल्म प्रोडक्शन के सारे रिकॉर्ड्स दोड़ चुकी है और मुझे यकीन है कि रिलीज होने के बाद बॉक्स ओफिस के भी सारे रिकॉर्ड्स टूटेंगे जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ इंडिया की मेगा बजट और एसिया की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म 2.0 की यह फिल्म 2010 में आई रोबोट का सिक्वल है और इसका नाम रोबोट 2 रखा जाना था लेकिन एक लीगल इसू के कारण इसका नाम 2.0 रखा गया दोस्तो आज तक की वॉलिवूड की कोई भी 3D फिल्म पहले 2D में सूट होती है फिर उसे कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से 3D में करबट किया जाता है लेकिन दोस्तो 2.0 भारत की पहली ऐसी फिल्म होगी जिसकी सूटिंग डारेक्ट 3D कैमरो और 3D ग्लसेज लगा कर की गई है जैसे की हॉलिवूड की 3D फिल्म मुकी की जाती है दोस्तो बाहुवली के दोनों पार्ट का कुल बजट 430 करोड था लेकिन आपको ये जानके हरानी होगी कि सिर्फ 2.0 का टोटल बजट 450 करोड है तो आप खुद ही अनुमान लगा लिजिए कि ये फिल्म कितनी बड़ी होगी फिल्म में अक्षे कुमार एक सैंटिस्ट डॉक्टर रिचर्ड का किरदार निभाते नजर आएंगे जो एक एकस्पेरिमेंट के दोरान खुद को एक भयानक क्रोमेन यानि कवे के रुप में परवर्तित कर लेते हैं अक्षे कुमार के मेक अप में 4 से 5 करोड का खर्चा आया है तोस्तों इतने में तो विक्की डोनर और पान सिंग तुमर जैसे कई फिल्म ले बन गई थी इसके साथ ही आपको ये भी बता दू कि अक्षे कुमार इस 2.0 फिल्म से अपना पहला तमिल डेब्यू कर रहे है उनके इस रोल के लिए सबसे पहले फिल्म मेकर्स ने कमल हसन, विक्रम, रितिक रोशन, नील नितिन मुकेस और यहां तक की अर्नॉल्ड को भी अप्रोच किया था बलकि अर्नॉल्ड तो इस करेक्टर में बिल्कुल फिट भी आ रहे थे लेकिन उन्होंने इस फिल्म के 30 दिन के सुटिंग के लिए 100 करोड रूपयों का डिमांड किया और अगर एक भी दिन ज्यादा रुकना पड़ता तो हर दिन के 2 से 3 गुना ज्यादा पैसे उन्हें देने पड़ते रकम ज्यादा होने के वज़ा से फिल्म मेंकर्स ने उनके बज़ाय अक्षे को फिल्म में लिया वहीं दूसरी तरफ रजनी कांत के हेल्थ हिसु के कारण यह रोल अमीर खान का उफर किया जा रहा था लेकिन उन्होंने यह कहा कर मना कर दिया कि जब भी वो इस रोल को इमेजिन करते हैं उन्हें सिर्फ रजनी सर ही नजर आते हैं फिल्म की केवल म्यूजिक लाँच इवेंट में 15 करोड रुपे खर्च किये गए हैं जो की वालिवूड की कई सुपर हिट फिल्में जैसे की हेटर स्टोरी, तनु बेट्स मनु और आजकी 2 के टोटल बजट से भी बहुत ज्यादा है दोस्तों ये इंडिया की पहली ऐसी फिल्म होगी जो 15 लेंग्योजेज में रिलीज होने जा रही है जबकि वहीं बाहुवली 2 सिर्फ चार लेंग्योजेज में रिलीज हुई थी फिल्म के सेट पर सिक्यूरोटी डिजन की वज़ा से किसी को भी मुबाइल फोन या फिर स्टोरिस डिवाइस लाने का पर्मिसन नहीं था चाहे वो एक्टर हो या फिल्म का कोई और मेंबर यहां तक कि मुवी के बारे में किसी को डिसकस करने की वेर्मती नहीं थी और यह सब इसलिए था कि अक्षय का लूग क्रोमेन मीडिया में लीक हो गया था और हाल ही में 2.0 के कुछ और फोटोज लीक हो गये है फिल्म में रजनी कांत और अक्षय कुमार क्यालावा, एमी जैक्सन, अदिल हुसेन और सुधानसु पांडे भी अपने-पने किरदार में नजर आएंगे 2.0 के सेटिलाइट राइट्स 110 करोन में बिके और हिंदी थ्रेडिकल राइट्स बिके 80 करोन में जो आज तक का सबसे बड़ा अमाउंट है दोस्तो सेटिलाइट राइट का मतलब है फिल्म के प्रोडूसर्स 110 करोन में इस फिल्म को टीवी पर कुछ समय के बाद इसे दिखाने के उनमती दी है अगर हम बाहुबली 2 से इसे कंपेर करें तो उसके सटिलाइट राइट 78 करोड और हिंदी राइट 50 करोड में बिके थे फिल्म में रजनी कांथ 5 डिफरेंट रोल प्ले कर रहे हैं जिसमें से एक रोबोट, एक सैंटिस्ट, दो बौने लोग और एक विलेन का रोल है लेकिन अक्षे कुमार के फैंस के लिए एक good news है अक्षे कुमार इस फिल्म में कुल 12 डिफरेंट रोल प्ले कर रहे हैं और उनका हर एक किरदार देखने लाइक होगा दोस्तों आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि exact face copy करने के लिए कैसे अक्षे कुमार और रजनी कांत plaster face casting technique की हल प्ले रहे हैं अक्षे कुमार के सिर्फ make-up में 6 घंटों का समय लगता था और इस कारण उन्हें set पर सबसे पहले आना परता था इस फिल्म में music दिया है Oscar winner ये रह्मान ने उन्होंने कहा है मैं कोसिस करूँगा कुछ यूनीक हो इंडिया और वर्ल्ड के लिए 2.0 में total 5 soundtracks हैं लेकिन फिल्म में हमें सिर्फ एक song देखने को मिलेगा फिल्म को बनाने के लिए एक बहुत ही कुसल technical team तियार की गई है official costume designer Mary E. Wogart जो Hollywood के Man in Black, Batman और Tamil के आई जैसे blockbuster filmों के किरदारों के costume design कर चुकी है movie में special effects के लिए John Hughes और Walt Johns को sign किये गए है जिन्होंने Life of Pi और 300 जैसी धेरो movies में खाम किया है फिल्म का एक बड़ा action scene दिल्ली के जवाहर लाल स्टेडियम में सूट किये गए है जहांपर अमिता बच्चन और अविसेक बच्चन ने surprise विजिट किया था उछी समय उनके फिल्म में guest appearance की अफवाव भी फैली थी ऐसे ही जब फिल्म की first look release हो रही थी तो सलमान कान invited नहीं होने के बाद भी वो event पर सिर्फ रजनी कान्थ से मिलने पहुँच गए क्या ये बाहुबली और दंगल जैसे सूपर हिट फिल्मों को पीछे छोड़ पाएगी हमें निचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद